अस्सलाम वालेकुम, this is Danish Taj and we are studying Pakistan affairs. Pakistan का आज हम most important and most controversial and most debatable topic आज हम देखने जा रहे हैं। That is partition of Pakistan. ठीक है, it is not partition of Bengal, it is partition of Pakistan 1971, 1971। ठीक है जी, 1971 में जब पाकिस्तान प्रोबेबली 16 दिसंबर 1971 की जो डेट थी, तब हमारा आधा हिस्सा हमसे अलग हो गया था। That is known as partition of Pakistan. और इसकी बहुत सारी कॉजेज़ हैं, एक बहुत बड़ी एक दास्तान है, दुख भरी दास्तान है। ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान अगर यूनाइटेड होता तो हमारा आज की जो इमेज है, वर्ल्ड इमेज है, वो कुछ और होती और डोमेस्टिक भी कुछ और होती। ठीक है जी, कॉजेज़ की तरफ आते हैं फ़ौरन के कॉजेज़ क्या थे। पाकिस्तान जो पार्टीशन हुई वो तो होगी, अब देखते हैं इसके कॉजेज़ क्या क्या थे। ठीक है, ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है in CSS and PMS and other competitive exams in Pakistan. So इसको आप अटेंटिवली देखिएगा। पॉलिटिकल कॉजेज़ की तरफ आते हैं, ये मुख्तलिफ कॉजेज़ हैं पॉलिटिकल, इकोनॉमिक। जैसे हमारा एक पेपर अटेम्प्ट करने की एक टेक्निक होती है कि how we attempt और पेपर, उसमें मुख्तलिफ हम हेडिंग्स बनाने के लिए पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल, इस तरह की हेडिंग्स देते हैं। तो ये मुख्तलिफ एंगल्स होते हैं। ठीक है, तो पॉलिटिकल एंगल इसका क्या है या पॉलिटिकल काज क्या है? कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक थी जी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी, नो कंसेंसस था। कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक का मतलब है 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन इससे पहले आया, 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन इससे पहले आया, दोनों में वन यूनिट सिस्टम की बात की गई। ठीक है, इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक थी जो कि बांग्लादेश के जो लोग थे वो इसके अगेंस्ट थे। ठीक है, और आप देखें आपके स्टार्ट से ही जो आपकी अथॉरिटी थी वो डेमोक्रेटिक फोर्सेस के पास नहीं थी, जिसकी वजह से वहाँ के लोगों की रिप्रेजेंटेशन इसमें नहीं थी। ठीक है, अपने रूल में सेल्फ रूल की तरफ उन्हें नहीं ले जाया गया, जिसकी वजह से एक कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक था, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी, कॉन्टीन्यूस इंस्टेबिलिटी थी। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं वन यूनिट पॉलिसी, वही जो अभी मैं आपको बता चुका हूँ कि हमारे चार सूबे मिलाकर एक सूबा बना दिया गया और उनका भी एक सूबा बना दिया गया, और ताकि हम इस पार्ट को थोड़ा सा जियोग्राफिकली ज़्यादा बता सकें। ठीक है, और हम उनकी रिसोर्सेज को जो है यहाँ पर ला सकें। नंबर 3, डिसफंक्शनल डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी जो है वो फंक्शन नहीं कर रही थी जी। स्टार्ट के जो 10 साल थे 1947 टू 1957 ले लें, 7 PMs आपके चेंज हो गए 1947 टू 1957 तक आपके सात PMs बदल दिए गए, ठीक है, बार बार PMs आपके लगाए जाते हैं। और इसके बाद क्या हुआ, इसके साथ साथ इस दौरान ही आपके सिकंदर मिर्ज़ा भी एक तरह का डिक्टेटर था और उसके बाद फ़ौरन कौन आ गया, अयूब खान। और 1971 में जब आपका बांग्लादेश अलग हुआ तो तब भी आपके जो हुक्मरान था वो डिक्टेटर ही था, वो कौन था, यहिया खान जी, ठीक है जी। सो डेमोक्रेसी फंक्शन नहीं कर रही थी, it means उनकी रिप्रेजेंटेशन नहीं मानी जा रही थी, उनको सेल्फ गवर्नमेंट या सेल्फ रूल की तरफ नहीं ले जाया जा रहा था, जिसकी वजह से उनमें सेंस ऑफ डिप्रीवेशन पैदा हुआ, ठीक है। Number 4 ji, non democratic leaders in power, ठीक है। For example Sikandar Mirza and Ayub Khan, I have already told you. इसके बाद देखते हैं, ये आपके सामने कर लेता हूँ other part of the notes. War of 1965 and flawed military strategy, ठीक है। 1965 की जो जंग हुई थी पार्टीशन से पहले, उससे 5-6 साल पहले 1965 में जंग हुई थी पाकिस्तान एंड इंडिया की। उसमें पाकिस्तान आर्मी ने किस पे फोकस किया, जस्ट वेस्ट पाकिस्तान, ये जो हमारा पोर्शन है इस पे फोकस किया, और जो बांग्लादेश वाला या ईस्ट पाकिस्तान वाला जो पार्ट था उसको निगलेक्ट कर दिया गया। उसकी डिफेंस के लिए इंडोनेशिया एंड चाइना आए और उन्होंने इंडिया को वार्न किया कि आपने अगर ईस्ट पाकिस्तान यानी बांग्लादेश वाली साइड अगर आपने देखा तो it means you are looking at us, ठीक है, इसकी जंग आपकी ईस्ट पाकिस्तान के साथ नहीं होगी, हमारे साथ होगी। ये एक फ्रेंडली जेस्चर था, ठीक है, चाइना और इंडोनेशिया का पाकिस्तान की खातिर। लेकिन कहने का मतलब ये है कि हम जो वेस्ट पाकिस्तान वाले हैं, हमने, हमारी आर्मी ने उनको जाकर वहाँ पर सपोर्ट नहीं किया, ठीक है, सेंस ऑफ आइसोलेशन उससे क्रिएट हुई। और उसके बाद भी जब 1971 का जब टाइम आया, जब यहाँ की आर्मी उधर गई, तो तब भी परसिक्यूशन का एक बहुत बड़ी दास्तान है, उनको परसिक्यूट किया गया, उनको सप्रेस किया गया। ये मुख्तलिफ आपको बातें मिलती हैं इससे मुतल्लिक कि कैसे कैसे उनके राइट्स को दबाया गया, तो इससे भी sense of isolation and separation उनमें पैदा हुआ, ठीक है। Number 6, role of Mujibur Rahman जो था, शेख मुजीबुर रहमान था, उसने 6 पॉइंट्स दिए। जैसे यहाँ पर उस टाइम भुट्टो एक लीडर था और उसी दौरान बांग्लादेश के एरिया से शेख मुजीबुर रहमान एक लीडर था, ठीक है, उनका उसने 6 पॉइंट्स दिए जी। 1970 के जो इलेक्शन था उसमें 6 पॉइंट्स दिए। उसमें जो बुनियादी बातें थी, एक उसने बताया कि टैक्सेशन अलग होगी हमारी, अपनी रिजर्व्स हमारे अलग होंगे, करेंसी हमारी अलग होगी, हमारा GHQ अलग होगा, नेवल बेसेस अलग होंगी। सो ये सारी चीज़ें, these all things should be separate. जब ये अलग हो जाए तो आपको पीछे क्या बचता है, just foreign affairs and defence, somehow defence, ठीक है। तो ये जस्ट सेंटर के पास होगा, फॉरेन अफेयर्स एंड डिफेंस कुछ, और बाकी सारा कुछ जो होगा वो हमारा अलग होगा, ईस्ट एंड वेस्ट पाकिस्तान के पास अलग अलग होगा, क्योंकि उस टाइम वन यूनिट वाली बात चल रही थी और वो इम्प्लीमेंटेड था, तो दो ही सूबे करार दिए जा रहे थे। एक सूबे के पास भी अपनी सारी चीज़ें होंगी, दूसरे सूबे के पास भी ये सारी अपनी चीज़ें होंगी। जो सेंटर होगा उस टाइम आपका कराची से नहीं इस्लामाबाद ले जाया जा चुका था आपका जो कैपिटल था, तो सेंटर के पास just foreign affairs and defence वगैरह होगा समहाउ, ठीक है। It was lead towards confederation. मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था कि कॉन्फेडरेशन में क्या होता है, आपकी जो इकाइयाँ होती हैं, मींस जो पार्ट्स ऑफ the state होते हैं, वो आप डिस्ट्रिक्ट्स ले लें, स्टेट्स ले लें, स्टेट गवर्नमेंट्स ले लें, प्रोविंसेस ले लें, वो ज़्यादा मजबूत होते हैं और सेंटर वीक होते हैं, ठीक है। ये कॉन्फेडरेशन की बात हो रही थी, जबकि फेडरेशन में सेंटर स्ट्रॉन्ग होता है और आपकी जो प्रोविंसेस एंड स्टेट्स होती हैं वो वीक होती हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट पेज पे हम आ गए हैं। इसमें नेगेटिव नंबर 7 पॉइंट क्या था, negative attitude of West Pakistan. हमारा जो वेस्ट पाकिस्तान था उसका नेगेटिव एटीट्यूड था। ये हम पॉलिटिकल काजेज ही देख रहे हैं। इसमें ब्यूरोक्रेसी, मिलिट्री और इम्पोर्टेंट सीट्स जो थी वो हमारी वेस्ट पाकिस्तान से ही दी जाती थी। कहने का मतलब ये है कि जो ब्यूरोक्रेसी की जो बड़ी सीट्स होती हैं सेक्रेटरी लेवल की, वो हमेशा वेस्ट पाकिस्तान का बंदा उन पर बैठाया जाता था। मिलिट्री की जो जनरल लेवल की या उससे भी ज़रा नीचे लेवल की कुछ हायर रैंक्स होते हैं वो मिलिट्री के भी वेस्ट पाकिस्तान से दिए जाते थे। उन लोगों पे आप ट्रस्ट नहीं करते थे, उनको इंपॉर्टेंट सीट्स पे नहीं बिठाते थे, ठीक है। वो सेल्फ रूल वाली बात उनमें नहीं थी। नेक्स्ट आते हैं इकोनॉमिक कॉजेज़ की तरफ आते हैं जी। इकोनॉमिक कॉजेज़ में क्या था, इनइक्वालिटी ऑफ रिसोर्सेज। हम जूट की जो इनकम थी उनसे, जूट वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में उगता है, वो उसकी जो इनकम है वो वहाँ से हम कमा कर यहाँ वेस्ट पाकिस्तान में लगाते थे, ठीक है जी, जो कि इनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज है। आज आपका बलोचिस्तान क्या डिमांड कर रहा है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, जिसमें मेनली जो आपकी जो सुई गैस है वो आप कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में आप उसे यूज़ कर रहे हैं और बलूचिस्तान के बहुत बड़े हिस्से को उससे महरूम रखा हुआ है। फॉर एग्जांपल वहीं की जो पैदावार है वो आप बाकी पाकिस्तान में यूज़ कर रहे हैं और उनको नहीं दी जा रही। इसी तरह जूट जो था वेस्ट पाकिस्तान से वो पैदा होता था और आपको यहाँ पर ईस्ट पाकिस्तान में पैदा होता था और वेस्ट पाकिस्तान में आप उसे यूटिलाइज़ करते थे, ठीक है जी। Larger share of West Pakistan in administration and army, ठीक है, ये बात ऊपर भी मैं कर चुका हूँ। एडमिनिस्ट्रेशन और आर्मी में जो मेजर पोस्ट थी वो वेस्ट पाकिस्तान को दी जाती थी, जिससे सेंस ऑफ डेप्रीवेशन पैदा हुआ कहाँ, ईस्ट पाकिस्तान में, बांग्लादेश वाले एरिया में, ठीक है। Investment and big developments in West Pakistan, जो मेगा प्रोजेक्ट्स थे, वो जो डैम्स वगैरह बनाए गए थे आपका उस time Mangla Dam and Tarbela Dam and other projects, वो आप वेस्ट पाकिस्तान में उन्हें लॉन्च कर रहे थे, जबकि ईस्ट पाकिस्तान में ऐसा कोई भी काबिल ज़िक्र प्रोजेक्ट आपने लॉन्च नहीं किया था, ठीक है, जो जिससे इकोनॉमिक लॉस हो रहा था और सेंस ऑफ डिप्रीवेशन उनमें पैदा हो रही थी, ठीक है जी। नेक्स्ट देखते हैं, ये आपके सामने आ गया सोशल। सोशल काजेज़ क्या थे जी? लैंग्वेज इशू, वो चाहते थे कि बंगाली जो है नेशनल लैंग्वेज हो, जबकि वेस्ट पाकिस्तान चाहता था कि उर्दू नेशनल लैंग्वेज हो। ये स्टार्ट से ही, जब कायद आज़म का दौर था उससे ही ये डिबेट स्टार्ट हो गई थी कि उर्दू नेशनल लैंग्वेज होगी या बंगाली होगी, तो ये डिबेट चलती आई। तो लैंग्वेज का इशू था, उनका जो उनको पसंद थी या उनकी जो लैंग्वेज थी, ज़ाहिर बात है वो बंगाली थी। कल्चरल डिफरेंसेस थे। कल्चरल डिफरेंसेस क्या थे कि उनका कल्चर और है, हमारा कल्चर और है। हमारी लैंग्वेज में फॉर एग्जांपल टका का लफ्ज़ यूज़ किया जाता है, जो कि बंगाली में उसको एक तरह की गाली समझी जाती है, उनकी करेंसी का भी नाम है। तो ये चीज़ें कल्चरल डिफरेंसेस थी, जो हमारी आम बातें होती थी उनको डिप्राइव फील कराती थी, ठीक हो गया, उन्हें सप्रेस्ड फील कराती थी। नेक्स्ट देखते हैं जी, नेक्स्ट क्या है। हाँ जी, नेक्स्ट में हम आ गए हैं जियोग्राफिक फैक्टर। जियोग्राफिक फैक्टर जो थे वो बहुत ही मेजर थे, इनका रोल जो है सबसे ज़्यादा था जियोग्राफिक फैक्टर, ठीक है जी। चूँकि ईस्ट पाकिस्तान, ये छोटा सा मैप मैंने ड्रॉ किया हुआ है, ईस्ट पाकिस्तान इस कोने पे है, वेस्ट पाकिस्तान इस कोने पे है, बीच में इतना बड़ा इंडिया है, आप डायरेक्टली यहाँ से यहाँ कम्युनिकेट नहीं कर सकते थे, समंदर से आना भी मुश्किल था, कॉस्टली था, और इसमें इंडिया की जारियत भी थी, यहाँ से उड़कर भी आना आसान नहीं था, कॉस्टली भी था, और इंडिया की जारियत यहाँ से भी थी। तो ये दो टोटे इतनी दूर दूर और बीच में enemy state, geographic causes start से ही बहुत ज़्यादा थे। पीछे हम डिस्कस कर चुके हैं, कल्चरल एंड सोशल डिफरेंसेस भी थे, जियोग्राफिक कॉजेज भी थे। जस्ट एक आप एक दीन की बुनियाद पर आज़ाद हुए थे, एक नाम आपको दे दिया गया था, बाकी आप में कुछ भी सिमिलर नहीं था। उसके बाद जी इसमें देखते हैं long distance separated by enemy state, ठीक है जी, ये बात मैंने आपको बता दी है, ये आपके सामने करता हूँ। ये फ्लड्स ऑफ 1970, हाँ जी, फ्लड्स जब आए 1970 के, तो no aid by West Pakistan, India and US aid help them, no ownership by us. जब 1971 में जब पार्टीशन हुई, मैं दोबारा आपके सामने कर लेता हूँ, 1971 में जब आपकी पार्टीशन होती है तो उससे एक साल पहले फ्लड्स आए थे, ठीक है। ईस्ट पाकिस्तान में ये बड़ी दरियाओं वाली ज़मीन है, इसमें से बहुत सारे ऐसे दरिया गुजरते हैं, बहुत सारे, इसमें फिशिंग बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा पानी वाला इलाका है। जब सावन की मानसून की बारिशें होती हैं तो यहाँ पर फ्लड का इशू बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। जब फ्लड्स आए तो वेस्ट पाकिस्तान से यहाँ पर कोई भी एड नहीं आई, ठीक है, एड नहीं आई, लोगों की मदद नहीं की गई। फिर उनमें सेंस ऑफ डेप्रिवेशन पैदा हुआ और इंडिया ने यहाँ से हेल्प की इनकी, जो कि इंटरफेरेंस भी थी। इंडिया चाहता भी ये था कि ये मेरे साथ अच्छे हों, इनके अगेंस्ट हों, इन्होंने लिहाजा एड भेजी। तो यूएस एड ने भी यहाँ पर एड भेजी। कहने का मकसद ये है कि जब ये अगर इसका ख्याल रखते या ये इंडिपेंडेंट होते या सेल्फ सफिशेंट होते तो एक्सटर्नल फोर्सेस को कोई रास्ता ही ना मिलता इंटरफेयर करने का, ठीक है जी। ये आपको उम्मीद है समझ आ चुकी होगी। ट्रिगरिंग फैक्टर्स क्या थे? ट्रिगरिंग फैक्टर्स मैं आपके सामने कर लेता हूँ कि जिस वजह से फौरी तौर पर आपकी जो पार्टीशन हुई है वो क्या थे। 1970 का इलेक्शन, ठीक है, भुट्टो थे वेस्ट पाकिस्तान से और मुजीब रहमान थे क्या किससे, ईस्ट पाकिस्तान से। इन दोनों का इलेक्शन हुआ, मेजोरिटी किसने हासिल की? मुजीब रहमान ने, ठीक है। इनके दरमियान में टसल हुई, भुट्टो ने कहा कि मैं आपको ट्रांसफ़र ऑफ पावर नहीं होने दूंगा। फिर ये नारा भी लगा, उधर तुम इधर हम, ये वाली बात। भुट्टो की सीट्स जो थी कंपैरेटिवली बहुत कम थी, मुजीब रहमान की सीट्स बहुत ज़्यादा थी। गवर्नमेंट असूली तौर पर उनकी बननी चाहिए थी, लेकिन उनका उसके पीछे जो 6 पॉइंट्स वाला एजेंडा था वो भी पाकिस्तान को वीक कर रहा था। ये डिबेटेबल टॉपिक है, लेकिन ये एक ट्रिगरिंग फैक्टर है, ठीक है। मुक्ति बाहिनी जो वहाँ पर एक कैंपेन लॉन्च कर दी गई, एक तहरीक लॉन्च कर दी गई थी जिसमें वायलेंट फोर्सेस थी फॉर their independence, उनने वायलेंट रास्ता अख्तियार कर लिया था, ठीक है। आर्मी पे अटैक और सेंटर वाले जो फॉर एग्जांपल यूनाइट रखने वाली जितनी भी फोर्सेस थी, एडमिनिस्ट्रेटिव सीट्स थी, उन पर अटैक करने वाली बातें स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। These were the triggering factor जिसकी वजह से आर्मी ने मज़ीद उन्हें सप्रेस करने की कोशिश की, लेकिन उससे मज़ीद क्या हुआ, वायलेंट एक्ट हुए और वो मज़ीद दूर हो गए। नेक्स्ट देखते हैं जी इसमें क्या है। हाँ जी, इफ़ेक्ट्स ऑफ पार्टीशन, ये एक लेंथी टॉपिक है, इससे मुतालिक आपको डिटेल क्वेश्चन आता है, इसलिए मैंने आपको ज़्यादा टाइम लिया इसका। इस पर इफ़ेक्ट्स ऑफ पार्टीशन, जब पार्टीशन होगी उसके बाद पाकिस्तान पे क्या इफ़ेक्ट्स पड़े ये देखते हैं। Lost link with East Asia, ठीक है, जो आपका ये जो एरिया है, ये मैंने छोटा सा मैप ड्रॉ करने की कोशिश की हुई है। ये पाकिस्तान है आज का, ये इंडिया बीच में, ये बांग्लादेश उस टाइम का ईस्ट पाकिस्तान, ठीक है। ये इसके साथ आप देखें Burma, Laos, Cambodia, Thailand, Vietnam, Malaysia, Indonesia, ये जो ईस्ट एशियन जो कंट्रीज़ हैं, आसियान कंट्रीज़ भी इसे इन्हें बोला जाता है मेजरली आसियान, ASEAN, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें चाइना भी है। तो इनसे डायरेक्टली लिंक ख़त्म हो गया। अगर ये भी हमारे साथ होता तो ये हमारे पड़ोसी होते। जैसे आज पाकिस्तान के पड़ोसी कौन है, अफ़गानिस्तान एंड ईरान, ये चाइना वगैरह। तो इस तरह यहाँ से ये लोग हमारे पड़ोसी थे, तो ये एक फैक्टर है, इससे हमारा ट्रेड हो सकता था। ये टूरिज़्म का एरिया है, अच्छे मौसम का एरिया है, अच्छी बारिशों वाला एरिया है, तो आपको फ़ायदा ही होता। तो जब ये आपकी पार्टीशन होगी तो इनसे आपका ताल्लुक़ ख़त्म हो गया, क्योंकि ये पाकिस्तान का हिस्सा नहीं रहा, पाकिस्तान सिर्फ ये वाला रहा। ठीक हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, सेंस ऑफ अनसर्टेनिटी थी। ठीक है जी, अनसर्टेनिटी इसलिए भी थी कि इंडिया ने एक प्रोपेगेंडा फैलाया हुआ था कि हमने कहा था इंडिया का जो महाभारत वाला जो है, अखंड भारत वाला जो आइडियोलॉजी है कि पाकिस्तान दोबारा इंडिया का हिस्सा बनेगा, मोदी और उस टाइम के नेहरू लोग भी कहा करते थे। तो इसलिए जब बांग्लादेश टूट गया, पाकिस्तान से अलग हो गया, तो पाकिस्तान के लोगों में ये सवाल आ गया कि ये मुल्क सर्वाइव कर पाएगा या नहीं। ठीक है, अनसर्टेनिटी का आलम पैदा हो गया, जो भुट्टो ने उस टाइम काफ़ी हद तक रिवाइव किया पाकिस्तान को, ठीक है, यूनाइट किया और दोबारा पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करने की कोशिश की, ठीक है, और आइन भी दिया 1973 में। स्ट्रेटेजिक लॉस थी, स्ट्रेटेजिक लॉस तो है ही, आपके एसेट्स थे वहाँ पर, वो लोग थे, वो लोग भी आपका एसेट थे, वो लोकेशन थी, वो आपसे चली गई, वो एरिया आपसे अलग हो गया, स्ट्रेटेजिक लॉस हो गया। अगर स्ट्रेटेजिकली आप अगर उस एरिया में भी आप इस एरिया में अगर आप मौजूद होते, ये भी पाकिस्तान, तो इंडिया आपके दरमियान एक सैंडविच या बर्गर बन जाता, ठीक है। अगर आप स्ट्रांग होते, यहाँ से भी आप स्ट्रांग होते, यहाँ से भी स्ट्रांग होते, राइट्स वाले इशू ना होता, अब आपस में लड़ाई ना होती, तो इंडिया आप पे डायरेक्टली इस तरह वन साइडेड अटैक नहीं कर पाता। इंडिया को ये प्रॉब्लम होता कि यहाँ से भी हमने डिफेंड करना है अपने आप को, यहाँ से भी अपने आप को डिफेंड करना है, तो लिहाजा इंडिया मजबूरन आपसे दोस्ती करने की बातें करता, ठीक है जी। नेक्स्ट देखते हैं, हाँ जी, कश्मीर काज वीकन, ठीक है, we could not protect even our own land. India ने ये प्रोपेगेंडा भी उछाला कि कश्मीर की बात आप करते हैं, आप अपना भी जो एरिया था उसको भी आप डिफेंड नहीं कर पाए, ठीक है, which was a very demotivating factor. Number 5, consensus on constitution, ठीक है, हाँ ये बात एक पॉजिटिव फैक्टर हुआ उसके बाद कि हमने एक आइन पे कंसेंसस दिखाया, ठीक है, 1973 में आइन हमने बना लिया फाइनली, ठीक है, कंसेंसस वाला आइन। उसके बाद economic loss of resources, jute जो वहाँ से आती थी, फिशिंग का वो एरिया था, मैंने आपको बताया कि वहाँ पे दरिया बहुत थे, वहाँ पे फिशिंग बहुत ज़्यादा थी, ट्रेड वाला इशू ख़त्म हो गया, मैन पावर वो जो वहाँ की आपकी स्किल्ड लेबर थी वो उसे आप हाथ धो बैठे, ठीक है, इकोनॉमिक लॉस हुआ, इफेक्ट में आता है इसके, आपके इफेक्ट में आता है, ठीक है जी। लॉस ऑफ ह्यूमन कैपिटल, वहाँ की जो स्किल्ड लेबर थी वो आपसे खो गई। फियर ऑफ वीक फेडरेशन, ठीक है, जब आपका एक सूबा अलग हो गया, एक इतना बड़ा पार्ट अलग हो गया, तो फिर आपका वीक फेडरेशन वाला भी सवाल पैदा हो गया और एक डर पैदा हो गया कि हम एक कमज़ोर रियासत हैं, हम अपने आप को डिफेंड नहीं कर पाए, अपने सूबे को नहीं बचा पाए, तो we are weak, ठीक है, एक सेंस ऑफ डिप्रीवेशन था, ठीक है। यहाँ पर हमारा टॉपिक ये वाला कंप्लीट हो जाता है, लेकिन मैं आपसे एक क्वेश्चन डिस्कस करता हूं जो कि फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है, अक्सर पूछा जाता है, रिपीटेडली पूछा जाता है, इससे मुतालिक वो क्वेश्चन क्या है देखते हैं। हाँ जी, वो क्वेश्चन है जी, two nation theory finished with 1971 debacle। जो 1971 का जो डिबेकल हुआ, जो आपका ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान अलग हुए, इससे क्या टू नेशन थ्योरी भी ख़त्म होगी? जिस थ्योरी की बुनियाद पर आपने इंडिया से पाकिस्तान का हिस्सा लिया था, क्या वो बात, वो वाला सवाल, वो वाली कहानी ख़त्म होगी या नहीं? ये सवाल आपसे अक्सर पूछा जाता है, ठीक है। इसका जवाब है no, issues were not ideological but political, managerial, administrative, economic and geographical etcetera, ठीक है, that's why it happened. तो पाकिस्तान और इंडिया में, पाकिस्तान और बांग्लादेश में जो इश्यूज़ थे वो आइडियोलॉजिकल नहीं थे। मैंने जो जितने भी इश्यूज़ पीछे डिस्कस किए उसमें कोई रिलीजियस या आइडियोलॉजिकल इशू कोई भी नहीं था। They were Muslims and we are also Muslims, ठीक है। जिस आइडियोलॉजी की बुनियाद पर हमने अलग होना चाहा था वो आइडियोलॉजी मेंटेन थी, लेकिन political, managerial, economic, geographical issues थे, हमें ज़ाती कुछ डिसएग्रीमेंट्स थे, ठीक है। लेकिन अगर टू नेशन थ्योरी ख़त्म इस सूरत में आप कह सकते थे हो जाती अगर बांग्लादेश दोबारा इंडिया का हिस्सा बन जाता, ठीक है। वो कहते हैं कि हमने इंडिया का हिस्सा बन जाना है जी, हम पाकिस्तान के साथ नहीं रहते, we are United, हम यूनाइटेड बेहतर हैं, इंडिया के साथ बेहतर हैं, तो फिर आप ये वाला सवाल कर सकते थे। लेकिन बांग्लादेश अलग मुल्क है, वो that is not part of India now, Pakistan भी अलग है, ठीक है, पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, लेकिन they are separate Muslim states, ठीक है, तो वो भी अलग मुल्क हैं और पाकिस्तान भी अलग मुल्क हैं, तो लिहाजा टू नेशन थ्योरी फिनिश नहीं हुई। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इंटरव्यूज़ में भी पूछा जाता है अक्सर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का जवाब मैंने सोचा ये साथ ऐड कर लूँ। तो here we and. उम्मीद है आप लोगों को आज का टॉपिक, ये डिटेल टॉपिक समझ आया होगा। Will see you in the next topic इंशाल्लाह। Thank you, अल्लाह हाफिज़।